आज हम बात कने वाले हैं आपके राजस्तान में बीएस नर्सिंग एक्जाम पैटर्ण के बारे में जी हाँ बिल्कुल काफी सारे कमेंट आ रहे थे हमारे पिरिये विद्यार्थों के उनका कहना था सर, RUHS राजस्तान में बीएस नर्सिंग का 2023 का एक्जाम पैटर्ण क्या रहने वाला है पूरा हमको बताईए और हाँ पिछले वीडियो में जो आपने कमेंट किये थे उनको भी यहाँ पर देखा जाएगा क्योंकि आपको पता है सारे कमेंट आपके देखके जाते सारे डावट आपके क्लियर किये जाते है तो पिरिये विद्यार्थों यहाँ पर जो आपका एक्जाम होगा 2023 में राजस्तान बीएस नर्सिंग का वो यहाँपर ओफलाइन होने वाला है ठीक है, ओफ लाइन यानि की पेपर सीट के मादेम से, पेन के मादेम से है ना, पहले की तरह कंप्यूटर पे नहीं होगा ये देखिए, ओफ लाइन कंडक्ट होगा अब यहाँ पर आप बॉलेंगे सर कितने गंटे का होगा दो गंटे का पेपर होगा आपके आरियों, एचस, बीएसी नर्सिंग का यानि की 120 मिंट का किलेर, अब यहाँ पर आप बॉलेंगे सर पेपर का लेंगवेज कैसा रहेगा तो पेपर का लेंगवेज, इंगलिस और हिंदी दोनों लेंगवेज में आप से क्यूशन पूचे जाएंगे किलेर, अब चलते आगे के ओर अब यहाँ पर आप बॉलेंगे सर फिजिक्स से, केमेस्ट्री से, बाइलोजी से कितने क्यूशन पूचे जाएंगे तो फिजिक्स से 33 केमेस्ट्री से 33 बाइलोजी से 34 टोटल कितना हो गया? 100 तीन सबजेक्ट से 100 क्यूशन आप से पूचे जाएंगे और पूरा पेपर 100 का रहने वाला है परते क्यूशन एक नमबर का रहने वाला है अगर कोई भी क्यूशन आप गल्द करते हो तो क्या उसका नेगिटिव मार्किंग रहेगा या नहीं रहेगा तो सबसे बड़े कुशी की बात है कि नो नेगिटिव मार्किंग नेगिटिव मार्किंग नहीं है और क्यूशन आपको अटेम्ट करके आने है चाहे आपको आ रहा हो या फिर नहीं आ रहा हो क्यूशन आपको अटेम्ट करना है क्या पता टिक सही लग जाए क्या पता तुक्का सही लग जाए तो नम्मर तो मिलेगा कम से कम तो नेगिटिव मार्किंग नहीं है इसके लिए एक लाइक तो बनता है तो इसके लावा और भी जानकार यहां पर मेंशन की हुई है इनकी चर्चा हम करेंगे बट उससे पहले आपके कमेंट यहां पर देख लेते जो आपके डाउड थे इस एक्जाम पो लेकर देखिए प्रिविद्ध्यारत्यों यहां पर पूरा अपडेट आपको दिखाएंगे और यह आपके कमेंट हमने ओपन कर लिए तो डिपिका का कहना है सर्थ जो बच्चे आरिव एचस एक्जाम देंगे अगर उनका नमबर नहीं आता है तो फिर वह बच्चे प्रिवेट कोलेज से मेडिकल कोलेज में कैसे करेंगे बिल्कुल अच्चा क्यूसने दिपिका और बहुत सारी विद्यारतों का भी यही क्यूसन होगा कि अगर हमने एक्जाम दिया नमबर कम आए तो फिर क्या होगा देखिए फिर यह विद्यारतों अगर बहुती कम अंख है आपके जिसे 100 में से आपके 15 नमर है सो में से 20 नमर आ रहे तो फिर कोई भी कोलिज आपको नहीं मिलेगा ना तो गौवर्मेंट ना प्राइवेट तो कम से कम कोशिस करना कि सो में से आपके कम से कम 25 परसेंट चे उपर नमर आए यानि कि 30 पे 30 आजए तो बहुत अच्छी बात है तो प्राइवेट तो मिली जाएगा 100 परसेंट और गौवर्मेंट चाहिए आपको तो गौवर्मेंट के लिए तो 60 परसेंट के लगबग लाना होगा और SMS जेपर वाला चाहिए तो 80 के अबाव जाना होगा आपको वो तो वीडियो बना देंगे कि कौन सी केटगरी के लिए कितना रहेगा क्योंकि चैनल तो आपने सस्क्राइब करी लिया बेल आइकन पर प्रेस करी लिया और आप से मैं कम्नुकेट करता रहूँगा सारे कमेंट में देखता रहता हूँ क्योंकि यूटूब पर और कोई नहीं देखता आपके कमेंट, इग्नोर करते हैं आपके कमेंटों को, लेकिन मैं इग्नोर नहीं करूने वाला हूँ अगला, सर सब का एक वार्सअप ग्रूप बना दो, बिलकुल अच्छा आइडिया है देखो, ताकि सबी को जानकरी मिल सके बना देंगे अगर सबी की सहमती हो तो वार्सअप ग्रूप, ठीक है, बट सबी की सहमती होना चाहिए कुछी का काना ही सर, उदेपूर कितने नंबर तक मिल जाएगा, उदेपूर मिलेगा 65 तक, ठीक है, अगला, कमेंट सारे देखे जाएंगे, चाहिए कितना टाइम लगे, लेकिन मैं आपके लिए टाइम खर्च करने के लिए तयार हूँ, आपका बवी से बनाना है मेरे को सभीता का कहना है, इस बार बी एस नर्सिंग की तयारी कैसे करें, बहुत ही प्यारा क्योसन पूचा सभीता ने, और मैंने आपको बता रखा है, कि तयारी करो, तो डॉक्टरों की टीम से करो, और किसी टीचरों से मत करो, क्योंकि वो क्या जाने, मेडिकल फिल्ड के बारे म मेडिकल फिल्ड वालों से त्यारी करो ना आप जो डॉक्टर है ओल्रेडी तो चलो कहां से कर सकते आप त्यारी तो प्रिविद्यारती आपका गुरू होने के नाते मैं यही कहूंगा क्योंकि बीएस नर्सिंग एक मेडिकल फिल्ड का इससा है और डॉक्टर के द्वारा आपको समझ में नहीं आता है कोचिंग लेने का तो कोई दिक्कत नहीं यह कोचिंग क्लासेज लेने के लिए वार्सप नंबर पर आप वार्सप भी कर सकते हो और कोई भी डाउट है फिर भी तो कमेंट करके भी बता सकते हो हम आपके साथ है